गुड मॉर्णिंग बच्चो वन सेकेंट स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने प्लेटफॉर्म तैड इस दा पेजिक सिस्टार गेलेक्सी बच्चो हमारा चेप्टर चल रहा था कैपेसिटर आए इसी चेप्टर को कंटीन्यू करते हैं नेक्स हम जो सीखने जा रहे हैं that is the series-parallel combination जब आप कैपेसिटर को series में लागाते हैं तो equivalent capacitance कैसे निकालें जब आप इस capacitor को parallel में लागाते हैं तब equivalent capacitance कैसे निकालें आइए समझते हैं series and parallel combination पहले कौंचा सीखने जा रहे हैं आइए heading है आपकी series and parallel combination फर्स्ट अफ ओल आइए देखने जा रहे हैं फर्स्ट अफ ओल देखने जा रहे हैं number one series combination series combination अच्चो एक बात बताईए series combination के हम बात करने जा रहे है series को आपको capacitor लगे है,these are the capacitor in series चले मालने तो similarly 3-4-5 इतने आपको लगाने हैं तो आप इतना देख पा रहे हैं ये जो आपके capacitor किस में लगे है सिरीज में लगे हैं और यहां से आपने इसको एक बैटरी जिसकी वी बोल्ट पोटेंसियल है उससे connect कर दिया इस capacitance का मान की value मान लेते हैं C1 इस capacitance की value मान लेते हैं C2 बश्चो इस बात आप लोग जानते हैं क्या यह क्या आपका जो series में क्या होता है current same होता है और capacitor के term में बात करें तो same current means same charge आपका इसके फूरू जाने वाला है यादि जितना charge यहां से पास होगा उतना charge यहां से पास होगा इतिवासन में आ रही है अब इस total potential यहां drop होगा कुछ यहां drop होगा तो हम बोल सकते हैं V1 प्लस V2 हम बोल सकते हैं V1 प्लस V2 बच्छो आप जानते हैं क्या अभी हमने capacitance में एक चीज़ ही रखी थी Q1 प्षट्ट्व C into V यह सीखी थी definitely तो यहां से बच्छो V को क्या लिख सकते हैं Q by C तो V को क्या लिख सकते हैं Q by C C mean equivalent equals to V1 को क्या लिख सकते हो C1 by sorry क्या लिख सकते हो Q1 by C1 क्या लिख सकते हो Q1 by C1 प्लस Q2 by C2 बच्छो यह बात बताने के जर्वत नहीं है Q बराबर Q1 बराबर Q2 क्योंकि series में charge आपका same होने जा रहा है इसलिए मैंने क्या किया इन तीनों तम को cancel कर दिये और आपका जो series में आपका जो equivalent capacitance आया वो क्या आ चुका है 1 by C equivalent equals to 1 by C1 plus 1 by C2 अगर 3 होते तो क्या 1 by C3 जी आता अगर 4 होते तो क्या 1 by C4 भी आता तो कहने के मतलब है जब भी capacitance आपके series में हों तो कैसे add करना है रेजिस्टर में ऐसा combination parallel में दिखाए देता था वहार रेजिस्टर में जब केस करते थे electrical circuit जब हमने पढ़ा था वहां series जब था हम directly add करते थे जब कि यहां series होगा तो आप फी उल्टा add करेंगे आपको expression देखने को मिलने जा रहा है आई यह समझते हैं second case कौन से है parallel combination parallel combination parallel combination आई यह समझते हैं बीज आपके पास यहां पे आपके पास यहां पे आपने क्या किया एक capacitance कुछ ऐसे लगा दिया and this is the and this is the second capacitance this is the second capacitance आईए देखिए यहां से आपने battery connect कर दी वी बोल की बहुत अच्छी बात है let us suppose let us suppose बच्चो इसकी capacitance की value c1 इसकी capacitance की value c2 अब आप जानते हैं चार्ज आया यानि current बोल लिए चार्ज बोल लिए distribute हो जाएगा थोड़ा इधर थोड़ा इधर चार्ज यानि डिफरेंट होने जा रहा है बट आपको पता है parallel पे जितना potential हमारा यहां पे वी होगा यहां 0 जीरो इहां जीरो पोटेंशियल यहां पे वी है तो डेफिनेटल यहां यहां वी potential यहां इस capacitor के across भी और 0 इस के across भी इस capacitor के across भी और 0 यानि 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 आपका parallel circuit में क्या होता है potential same देता है बहुत अच्छी बात है potential same है different क्या है charge तो हम charge different है तो हम क्या लिख सकते है net q equals to q1 plus q2 आपको पता है q equals to c equivalent v equals to आप जानते है c1 v1 plus c2 v2 बच्चा अभी तो बोला आप parallel के case में क्या होता है v बराबर v1 बराबर v2 यह आपके बराबर होते हैं parallel के case में तो कहने के मतलग है यहां से आपने cut कर दिया v1 v2 3 v बराबर v1 v2 तो c equivalent आपको क्या निकल के आ गया बच्चो c1 plus c2 यानि जब भी आपको parallel में अगर equivalent capacitance निकालना तो आप directly add कर दीजिए अच्छा एक doubt एक बच्चे का comment आया था सरी equivalent capacitance या equivalent resistance का मतलब क्या होता है बच्चो यह सब इतना deep में clear कराया जाता है class में ऐसे कैसे आप पूछ सकते हैं क्या equivalent का मतलब क्या है इन दोनों का capacitance जितना आएगा इन दोनों का अगर में या वही लगाईए आपका परफस सींफिल होने जा रहा है तो सी equivalent का मतलब यह है इन दो को उखा के फैंक किये यहां पर सी equivalent जितनी भी value आएगी नय capacitor डाल दीजिए तो जो यह आपका performance देर रहा था वही सेम equivalent circuit आपका नया वाला डाल के भी होगा similarly register दो ओम प्लस चार ओम सीरीज में है तो equivalent अच्छा है ओम डिरेक्ली लगा लीजिए न दो और चार को फैंक यह छोटे-छोटे टुकड़े डेक्ली छे ओम लगा लीजिए तो सी equivalent का मतलब सुनना आ रहा है आर equivalent सी equivalent मात सुनना आ रहा है इससे replace करें कि आपका circuit से रह चलिए बहुत अच्छी बात है अब देखो बच्चों जो हम electrical circuit पढ़ रहे थे electrical circuit जो हम chapter 2 पढ़ रहे थे हमने क्या देखा था वहां पर हमने यह देखा था बहुत सारे question कर आया थे register capacitor की जगे register थे register register parallel में register register series में तो सारे की सारी problem जितनी हमने वहां करी वह सारी की सारी problem यहां भी लाई जा सकती है सिर्फ आपको क्या करना है वह सारी problem का registration कर दीजिए capacitor से बहसंवार है तो सारी के सारी प्रॉब्रम में रिपीट नहीं करने जा रहा हुआं तो कॉंसेप सेन है वहांपे फोर्मुला य॥ा थोड़ा शीच हो चुपर भांके रहाँ है अगर आप चाहते हैं कि एक जाम्पल करा दो तो में एक जाम्पल करा देता हुं सिर्फ आपके लिए वैसे तो बहुत कर चुक हैं ते कि क्या कर रहे हैं उसमें क्या रिजिस्टर की डाल दीजिए ना वहां इतने पी रिजिस्टर थे उनको कैपिसिटर से रेप्लेस कीजिए वहां 40-50 एक्जामपल किये थे सारे के सारे ग्जामपल आप यहां पर बिका सकते हैं कुछ वैल्यों कर लिजिए रेइस्टर की जागे कापिसिटर थे पचारास एक्जामपल वहां किये थे कम से कम वह सारे के सारे हैं पॉसिबल है अब हम इतना रिपीट थोना करेंगे कॉंसेट तो वहीं भूने चुन है म दो भी मान लिजिए यह इसी एक्जामपल की तरह कर लेते हैं मालेते हैं इसकी वैल्यों दो माइक्ट्रोफेरेड बासंनी मालेते हैं यह आपका 20 वोल्ट या 10 वोल्ट जितना आपका मन कर रहा है चलिए 20 वोल्टी ले लिजिए आप से पूछा जा रहा है पोटेंग्चि वो प्लस माइनस बीटू डवलप हो रहा है लेटा सब्सक्राइए बात सब्सक्राइए तो मुझे वीवन और वीटू की वैल्यू निकालनी है यह मेरे पास प्रॉब्लम है वही रजिस्टर वाले कॉंसेप्ट वही लेक्टिकल तो ज्यादा टाइम नियू लेंगे डिर्रेक क्या आप लोग जानते हैं क्या स्राइश में होता लेकिन अगर्ष क्याट सेयं होता है यहाँ पर्पवेक्स्य Experiment गईड़क verbessering और बीबहलते हैं यह इनुद्छू कापिशिदेंस कम उसमें पोटेंचियल ज्यादा किसका जैदा किसका है इसके प्लेंचियल आगा गॉ V1 कम आएगा आए करते हैं potential तो V1 इस्टू V2 किस ratio में बटेगा बैटा 1 इस्टू C1 इस्टू V1 मतला 1 by C1 यानि 1 by 3 इस्टू 1 by 2 में बटेगा मतला अगर यह 6 है तो इसको मैं क्या लिख सकता हूं 3 2 जास 6 2 3 जास 6 देख भी सकते हैं आप V1 इस्टू V2 V2 में 3 यानि निकालना आपको तो बच्चो यह सब सिखा चुके हैं रेजिस्टर में वीवन क्या होगा तू V1 निकालना है निस तू बाइ तो तो तीन दो पांच इंटू टो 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 वोल्टीज का ही तो इस्टा बटेगा तो इस्टू फाइशन क्या बटेगा टूटल यानि दीस फाइफ फोर्जा ट्वान्टीफ तूजा एड़ वोल्ट आंसर सिमिलर्ली वीटू क्या होगा बच्चो थ्री बाइफ इंटू बीस वोल्ट पाइफ फोर्जा ट्वार्ट वोल्ट बेटा वही तो बोल रहे थे बारा वोल्ट और आट वोल्ट इसमें डूबा आपका प्रश्चन देखिए वहां जितने प्रिज्चन थे आप उसमें क्या कीजेगा क्या बैली चेंज कर दिजिए और रेजिस्टर को कैपिसिटर से रपेस करेज़ेगा बांकि आप उनके सांग खेलते रहे मेरा काम आप लोगों की कॉंसेप्ट यह करना तो वह भी आई-टी- यह प्रिस नीड लेवल था इंक्लूदिंग अलेवंट हैं तो काफी कुछ कॉंसेप्ट लिए करना है तो मैं एक वराइटी ऑफ कुश्चन एक वराइटी पर एक वराइटी पर पचास कुश्चन कराना में लिए भी पॉसिबल नहीं है तो यह सब आप करेंगे देखिए जब यहां पर दो कैपिसिटर या दो रेजिस्टर आते थे वहां सर्केट में तो बोलता था इसना दिमाग लगाना मत चीज वही करोगे तो आप डिरेक्ली कर सकते हो कैसे कर सकते हो याद कीजिए मैंने बोला था अगर दो है अगर दो है तीन में नहीं तो फिर वन बाई ये वन बाई ये ऐसे खterror कर लिखना पड़ेगा अगर दो है तो आप डिरेक्ली कर सकते हैं कैसे यहां से दिख्येगा कैसे कर सकते हैं कि दो और ये तीन कुछ माय में क्लिक कर रहा है नहीं कर रहा है आईए समझ यहां पर आपको देखिए वी बन निकालना था तो क्या inverse relation आता था यानि आप इसकी वैल्य उठाई है 2 divided by total V1 निकालना है तो कोगी inverse relation है इसलिए दूसरे का capacitance लखा लिए आसमनार ही है वीवन को निकालना है इसलिए दूसरे का capacitance यानि 2 divided by total capacitance 3252 by 5 तो कितना हो गया V1 equals to 2 by 3 plus 2 लिख देता हूं तागि आपको समझ मा आज है इन्टो 20 वोल्ट की बैटरी है वीटू क्या हो गया बेटा वीटू निकालना है तो capacitance इसका लेना क्योंगि इन्वास रिलेशन है तीन बट्टा कितना हो गया तीन प्लस तो इंटो 20 ध्यान तो देखिए वही आएगा फाइट वोल्ट वोल्ट तो देखिए वीटू 12 वोल्ट आया था जी वही लिखिए देखिए एक्सप्रेशन सेम तो सेम है इसमें आपका टाइम बच जाएगा अगर दो आएगा तो इतना यह रिश्यू निकालो यह करो यह वाले इस्टेप बच जाएंगे आप बस सीदे इसका निकालेंगे तो इसका capacitance उपा डिवाइडेड में अगर तीन होते तो आप ऐसा नहीं करते अगर तीन कैपिसिटर होते तो मुझे निकालना है इसका तो मैं इसका capacitance जो उपार डालता इसका जो उपार डालता निकाल पाता ना वासन में आ रिया तो यह कुछ नहीं है ratio proportion को इसा की है बस आपकी speed up हो जाएगा अगर आपके कही नहीं पे circuit में दो दिये हो गया है तो बच्चों बहुता कर सकता हूं आपके कि आभी खुद कर लेंगे practice बढ़ें आगे चलिया next is your आईए minimum minimum number of plates minimum number of plates required to minimum number of plates required to get क्या to get equivalent capacitance equivalent capacitance आई यह समझ यह क्या है देखी capacitor तो आपके जितनी देखी प्लेट ज्यादा लगाएंगे capacitor तब भी बन जाएगा यह देखी एक situation समझेए आपके पास let us suppose मेरे पास यह दो capacitor है this is the first capacitor and this is the second capacitor यह दोनों आपनों को दिखाई दे रहे होंगे किस में है series में है बहुत अच्छी बात है यह दोनों capacitor series में है इसकी value c1 इसकी value c2 let us suppose बच्चो charge आया q charge q आया इसमें plus q इसमें अगर आपका plus q and this is minus q this is plus q and this is minus q तो बच्चो इस side कितना charge होगा outside दोनों का average ले लिजिए average तो जानते हैं 0 similarly इधर भी average तो यहाँ 0 है इस plate में total plus q दिखाना है तो यहाँ definitely plus q होगा अंदर क्या होगा plus q 0 plus q तब ही तो क्यों आएगा similarly इस plate के inside में कितना होगा इस plate के inside में plus q है इस plate के inside में minus q बासन में आ रही है similarly यहाँ भी बाहर लिखने के लिए क्या मैं already बता चुका हूँ 0 ले लिजिए average ले लिजिए बचो अब एक बात बताईए पहले तो यह दो capacitor है काम करते हैं same value ले ले लेते हैं हमें तो concept सीखना है एक बात बताईए यह दो capacitor series में लगे हैं आप लोगों का यहां पर क्या कि कम प्लेट से भी काम किया जा सकता है क्या थोड़ा सा समझे क्या वहने की कोशिश कर रहे हैं यहां पर लोगों का यहां पर आप लोगों का ऑःगा से देखिए यह प्लेट पर आउटसाइच चार्ज जीरो है इस प्लेट में आउटसाइच च्आज 2 है यहां अगर मैं इस प्लेट की बात करूँ तो आउट चार्ज ऑन आउटसध है देखे चार्ज फिया डे कि there is no use of this outside plate क्योंकि यहां brush zero है यहां भी चार्ज zero है no use of यह कमसी plate है no use of outside plate outside plate क्यों क्यों कि क्यों कि यहां पर क्या है चार्ज आपका जीरो है बहुत अच्छी बात है इस वाले की बात अगर मैं करों इस वाले क्या आउटसाइड इसका इस साइड की यहां भी देखी इसका भी तो कोई यूज नहीं दिख रहा है मुझे क्योंकि चार्ज आपका जीरो है वह अगे का प्लेट के इस प्लेट के बाहर यानिंदेश मforcement सक्ता वह को लमजिक करना सकता हूं बाना सकता हूं जीरो जीरो है तो बेटा मैं इकुलेंट नए क्या डाइग्राम बना सकता हूं इसके लिए मैं नए डाइग्राम ये बना सकता हूं कि कुछ ऐसे यहां क्या था and this is the बीच वाली and this is the final तो मैंने क्या किया यहां देखे यहां प्लस क्यू था बहुत अच्छे बात है यहां आपका क्या है प्लस क्यू और यहां आपका क्या है माइनस क्यू तो बच्चो आपने करा किया कुछ नहीं किया आपने बीच वाली प्लेट को मर्ज कर दिया अभी भी देखे आंसर कितना है का सीग्वलेंट सी बाई तो अभी भी आपका तो फाइदा क्या हुआ हमने देखा यह बीच वाली प्लेट जो है यह मर्ज करते हैं विश्ट ओफ है तो हमने क्या किया हमने इसको मर्ज जगे कर देंगे दो प्लेट की जगे एक प्लेट यानि आपनी क्या किया इंप्लाइज one plate one plate money क्या कर दिए आपने save कर दिए आरे वा यानि जो काम आपका दो-दो-चार plate से आपके डो ano कैपिसीडा बन रहे थे आंसर आपका इतना आता वही आप तीन plate की मदद से काम कर ले रहे हैं यानि आपकी एक plate की money आपने save कर दिए अरे बार, मजह आ गया, आसन में आ रही है, तो इस प्रकार आपने जब दो से, यानि आपने यहापे एक प्लेट सेफ करी, इसी प्रकार आपके अगर एन क्यापिसिटर है, फूर्चे कित्रे ज्यादा प्लेटा आप सेफ कर लेंगे, थोड़ा से रियलाइज करना चाहेंगे आई यह जनरलाइजेशन करने जा रहे हैं, पहले इतना से थोड़ा से नोट कीजिए, फिर जनरलाइज करते हैं, आई अब जो, देखिए, जनरलाइजेशन, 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 फूर किसके है, एन प्लेट्स के लिए, फूर एन प्लेट्स के लिए, आई यू, तीन, जार, paan, च्छे- normalmente या डो दास्, ग्यारा- बाराकर, तीरा ज़्डीर, डोर्ड, बात, डोर्ड, अनव्लेट्स आपके पास बच्चों कितनी प्लेट्स हैं यह, बोड़ अच्य वालत है कितनी हैं सारी का सारी मिलाग費, अन Recently है यह पिटा N plates है आपकी तो इसका अगर N plates का C equivalent पूछा जाए सबसे पहले तो कैसे निकालेंगे C equivalent आपका N plates का कुछ नहीं C by N minus 1 प्रीविएस उससे cross check कर लीजिए पर एप बात बताईए यह N plates है यह N plates है, capacitor कितने हैं यह 2 को मिलके एक बनता है इन 2 को मिलके यह 2 बने यानि 3 plates को मिलके 2 बने अभी थोड़ा दे पहले भी देखा था हमने तो यह असलों N plates है तो capacitor कितने है implies यहाँ पर देखिए N plates ठीक है implies कितने capacitor है, implies आपके capacitor कितने है N minus 1 capacitor है यह तो अब आप में já plate safe कर दी तब N minus 1 बनवाने है आपको, अगर आप कहतें थे plate safe नहीं करना है 2 को बनाओगा side रखा, 2 को बनाओगा side रखा बनाओगा side RUBAA जादा चीहेंगी, तब कितने ही चीहेंगे ? एक कैपिसिटर के लिए दो प्लेट ची होती है, तो N-1 कैपिसिटर के लिए कितनी चलेंगी? N-1 के लिए, तो यहां पर लिखिए, if if separate if separate if each capacitor is designed separately if each capacitor is designed separately is designed separately अगर आपने separately designed किया, तो total capacitor is required, therefore, total capacitor required, कितनी जर्वाद पड़ी गी था? एक कैपिसिटर के लिए दो प्लेट, तो N-1 कैपिसिटर बनागी, तो 2 N-1 कैपिसिटर की जर्वत पड़ेगी, sorry, total capacitor required plates की, total plates required, total plates required, double plate की जर्वत पड़ेगी, अगर मेरे को 4 capacitor बनाने तो 8 plate की जर्वत पड़ेगी, तो total plates required 2 N-1, बिए 2 N-1 total plate पहले जर्वत पड़ेगी, अब हम बना रहे हैं ऐसे, अब कितनी पड़ेगी हैं को जर्वत? N plates की जर्वत पड़ेगी है, पहले जर्वत पड़ेगी थी इतनी plates की अब जर्वत पड़ेगी इतने की, तो plates saved, कितनी plate आपने बचाई? plates saved, कितनी बचाई? total लग रही थी 2 N-1, minus क्या? जब ऐसे लगाई तो N लग रही हैं, तो बच्चे कितनी 2 N-N, N-2, आरे वा, कितनी plates save कर दी मैंने N-2, मजाई है, तो बच्चो इतना आप लोग समझ चुके हैं, कितनी plates आप ऐसे करके save कर सकते हैं, by just, जो दो उन्हें आज concept सीखा, इसी is clear, तो यह topic very very important, काफिबार आपसे question यह पूछिए जाता है, मेरे पास 50 plates हैं, बता जीजे सी, किरन के इतना आएगा, डिरेक्ली आप चेक कर सकते हैं, मेरे पास 2 capacitor हैं, मेरे पास 3 plates हैं, एंड 3, ऐसी वाली, तो capacitor इस कितना आएगा, 3 minus 1, 2 C by 2, याद कीजिए previous problem, क्या था previous problem है, 3 capacity, 3 plates, ऐसे थी, answer क्या आएथा, C by 2, यह जिनि 3 minus 1, 2, तो बच्चो, कभी-कभी पूछ देता है, अगर हम आपकी 100 plates का capacitor बना रहे हैं, टोटल कितनी plates save करेंगे, अगर हम ऐसे ऐसे बनाएं तो, तो बच्चो, आपके पास formula है, तो बच्चो, इतनी बाद तो समझना आ चुकी होगी, क्या हम capacitor अलग-अलग बनाने के वज़ाएं, ऐसे बनाएं तो हमारी plate, हमारी money save होगी, इस इस क्लियर तो अगर आपके इतना क्लियर हुआ, तो आगे बनाएं, श्यो, चल्दी बच्चो, नेक्स्ट हम लोग देखने जा रहे हैं, different combination of क्या plates, आईज़े समझज़े, different different combination of plates, पच्चो, इसको exam pass के help से समझते हैं इस topic को, देखिये, क्या बोला जा रहा है, आपका capacitors आपके series में हैं, तो आप देखती ही, पैचान लेते हैं, parallel में capacitors लगा हैं, आप इसले पैचान लेते हैं, लेकिन कुछ ऐसे combination possible है capacitors के plate में, कि आप देखके directly पता नहीं कर पाते हैं कि कौन किसके series में हैं, कौन किसके parallel में हैं, तो हम वही देखने जा रहे हैं, और वो निकल जाएगा हमारा गाम सरके समझ में आ जाएगा, यह इसके series में इसके parallel में हैं, after that हम C equivalent उनका easily निकाल लेंगे, तो सारे question में आपको करना क्या है, सारे examples में, find, find, क्या करना है, example लेके चल रहे हैं, one, find C equivalent, find C equivalent across, किसके, A and B, A and B क्या है, जहां पर आप battery connect करने वाले हैं, वाले terminal हैं, समझ हैं, आईए, series parallel, simple वाले तो आप समझ जाते हैं, different combination देख रहे हैं, तो पहला combination आपका है, पहला combination with example, example one ले रहे हैं, सारे problem में निकालना आपको same यह है, example one आईए, पहली plate यह है, दूसरी plate यह है, तीसरी plate यह है, चौती plate यह है, बहुत अच्छी बात है, अभी को मैंने connection दिये हैं, तो अभी से answer मत बोलना, अब देखिए मैं क्या कर रहा हूँ यहां पे, मैंने क्या किया, इस point को A से connect कर दिया, यानि A terminal बैटरी के positive terminal, इस point को मैंने B से connect कर दिया, बहुत अच्छी बात है, और मैंने इन दोनों plate को कुछ इस प्रकार connect कर दिया, बहुत अच्छी बात है, अब आप लोग से बोला जा रहा है, find C equivalent across A and B, AB के across C equivalent बता दो, यानि net capacitor बता दीजिए, तो सबसे पहली बात आपका काम क्या है, पहले तो यह बताईए, total capacitor कितने हैं, दो plate की बीज में, एक, दो, तीन, दो plate की बीज में, एक होता है न, एक capacitor, दो capacitor, तीन capacitor, पहली बात आपका क्या, तीन capacitor हैं, बहुत अन्ना रिये, चलिए, अब देखिए, कौन किस के series में, कौन किस के parallel में है, आईए देखिए, इसका potential कितना है, A potential, या V A, इसका potential B potential, इस plate कितने potential पर है, मुझे नहीं पता, मैंने X मान लिया, क्योंकि ये plate इसके भी connected है, तो इसका भी potential, से है, सेम होगा, X होगा, बहुत अच्छी बात है, आईए पेटा, कैसे सिखाया था, point A, या V A, बोल दीजिया, point A, फिर X, अगला point, फिर अगला point B, आईए समझ दिया, पहला capacitor किस के बीज में है, X और A के बीज में, X और A के बीज में, पहरा capacitor, बना दीजिये, अरे वा, मज़ा गया, दूसरा capacitor, A और B के बीज में है, A और B के बीज में है, तो बना दीजिये, अरे वा, मेरा दूसरा भी बन गया, तीसरा capacitor B और X के बीज में है, तीसरा capacitor B और X के बीज में है, तो मान लेना, C1, C2 value corresponding आप डाल लेना, मैं तो सबके value CC लेके चल रहा हूँ ताकि calculation आसान हो जाए, आपके concept brush-up को, में नहीं मेरा यताभी concept brush-up को, आपको calculation नहीं करवानी है, 81 के, visitor के value 81 microfarad, 97 microfarad, नहीं, simple सा, concept clear करिए आप अपने, calculator तो चला कोई भी लेगा, मासम नहीं है, तो बेटा, आप C equivalent बता दीजिए, आपको बता सकते हैं, C equivalent कितना होगा, across A and B, अब आपको संचना आ चुका है, क्या है, ये दोनों मेरे को दिखाई दे रहे हैं, क्या, ये दोनों क्या दिखाई दे रहे हैं, series में दिखाई दे रहे हैं, and X तो आपने माना था न, आपको equivalent capacitance A and B के 20 में निकालना है, and A and B के 20 में, तो ये दोनों तो series में, बेटा, series में क्या होता है, C by 2, series में क्या होता है, C by 2, parallel में क्या होगा, parallel में क्या होगा, add होगा, C by 2 plus C, कितना होगा, 3 by 2, C, तो आपका answer क्या है वेटा, 3 by 2, C, this is the final answer, quit out, show, बढ़े हागे, ये आपका पहल एक्जामपल हो चुका है, ऐसे नेक्स एक्जामपल के तरफ बढ़ रहे हैं, आईए बच्यों, सेकंड एक्जामपल देख लेते हैं, इसी में मैं थोड़ा सा मोडिफिकेशन कर दे रहा हूँ, आप लोग के लिए, यह लीजिए, आपका कुछ ऐसे, एक्काम करते हैं, इन दुन प्लेट को मैंने कुछ ऐसे जोड़ दिया, अब आप लोगों से पूछ रहा हूँ, A और B के एक्रोस, A और B के एक्रोस क्या बता दीजिए, मुझे एक्व किसके पैरलल में है, बच्चो अभी जो कॉंसेक्ट चिकाया था, बस ऐसे जीजी, A और B के एक्रोस निकालना है, मुझे नहीं पता, इसमें पोटेंशल कितना है, मैंने मान लिया, X, सेम कनेक्टेट है, तो इसमें पोटेंशल कितना होगा, बच्चो, X होगा, खतम, कैपिसिटर, X and A के बीच में कनेक्टेट है, अरे वाह मज़ा आ गिया, दूसरा कैपिसिटर, A और X के बीच में है, यानि यह भी पहला भी A, X और A, दूसरा भी A, X बाद एक ही है, तो दूसरा कैपिसिटर कैसे है, A और X के बीच में ही कनेक्टेट है, अरे वाह मज़ा आ इसके बाद तीसरा X और B कि में connected है, तीसरा कैसे connect है, X और B से connected है, बच्चों आपका circuit हो चुका है complete, क्या आपको question में X दिया था, नहीं दिया था, तो चाहे तो आप रब कर सकते हैं, यह तो आपने, अपने सुधा के लिए बनाया, अब A और B के बीजन आपसे equivalent capacitance पूछें नहीं बता पाएंगे क्या, बता जीजी चल्दी से, parallel, parallel, parallel में क्या हो जाएगा, directly add, कितना हो गया, 2C, 2C और C, solve कर दीजे, कितना हो गया, 2C और C, यानि 3C, कितना हो गया, 2Y, 3C, answer हो चुका है, नहीं संचना आया, बेटा, parallel में directly add हो जाता है, और series वालों को इस parallel की तरह solve क बढ़ते हैं, दस बार बोल चुका हो, इसमें क्या बताना है, चलिए, 2 by 3C, तो note कीजिए, तो next example की तरह बढ़ते हैं, बच्चो, this was your example 2, अब example 3 की तरह बढ़ते हैं, अगर आपका note हो गया, तो मैं इसको रभ कर दू, चलिए, बहुत अच्छी बात है, मैंने इसको रभ क दिया, चलिए, तो आईए देखिए, अब क्या है आपका, अब आपसे बोला जा रहा है, अब आप लोग से बोला जा रहा है, सर्केट को ऐसा दिया है, चलिए इसको ऐसे रहन देते हैं, इसको ऐसे कर देते हैं, अब क्या फरक पर जाएगा, कुछ नहीं, आपको बोल दिय है जो A terminal है आपका वो ये है और B terminal जो है आपका वो ये है equivalent पूछ ले रहा है आप लोगों से equivalent पूछ रहा है और चोई बात बताइए ये A से connect है उपर वाली plate या इसका potential V A या A लिखने जिए या V A लिखने जिए जो बता ये वाली plate किसे है ये वाली B से connected है तो इसका यह potential V B होगा PC वाली A ये वाली A से connected है तो इसका potential V A होगा 4 वाली B से connected है तो इसका potential V B होगा बता चार plate दिख रही है 1, 2, 3, 4, capacitor कितने? definitely 3, 1, 2, 3, आईए बनाते हैं क्या क्या है A और B? एक्स मानने की जरुवती नहीं पड़ी क्या है? A and B अब देखिए बटा ये दो देखके सहंजना आ रहा है A A B के बीच में है, A B A B के बीच में है, A B A B के बीच में है तो कि यह पहला दिखाए देख वाला समझ दीजिए D A B B के बीच में पहला दूसरा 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 दूसर अरे नहीं आया बच्चे इसमें क्या सिखाया जाए इससे अच्छा कॉंसर तो और क्या बताया जाएगा अपनों को बताईए तो क्लियर है नेक्स एजामपल की तरफ बढ़े है तो इसका आंसर तरी जी नोटी अच्छो एग्जामपल नंबर फोर देखने जा रहे है अगे इसी सर्केट में थोड़ा सा मॉडिफियेशन कर देता हूँ आईए देखे यहाँ पे एक काम करते हैं पहले तो चलिया आईए शुरू से बनाते हैं यहाँ पे अगें कैसा था आपका एक दो तीन चार कैपिसिटर बढ़ा दे रहे हैं यानि प्लेट बढ़ा दे रहे हैं अभी तक कितने तीन कैपिसिटर अब चार अभी तक जो हमने प्रॉब्लम देखी थी यह कैसी देखी थी एक काम करते हैं एक काम करते हैं यह लिजिए एंड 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 एक काम करते हैं ये लीजिये एक काम करते हैं और इंटरेस्टिक मना लेते हैं यहां दे दीजिये अरे वाह मजाई आ गया आईए, बता दीजिए बता दीजिए क्या equivalent capacitance अब देखिए A, B किसको माना है, किसके across मिकालना है A point आपका ये बोल रखा this is the A and this इसको बोल रखा B point, यानि इन दो के across आपको battery लगानी है और equivalent capacitance बताना है और equivalent capacitance बताना है बताईए, जब इसे बता दीजिए again जो आपी concept चिखाया वही है, जो आपी concept चिखाया वही है, आईए, करते है ये वाला जो plate है A potential पे है ये वाला definitely B पे है तो definitely ये B potential पे ही होगा तो definitely ये B potential पे होगा, ये plate मुझे मुझे नहीं पता कितने potential पे तो मैंने X मान लिया ये plate मुझे नहीं पता कितने potential पे तो मैंने X मान लिया कैसे शिखाया था? आईए अब देखे पहला वाला X और A के बीच में बहुत अच्छी बात है बना दिया दूसरा वाला A और B के बीच में दूसरा वाला आप लोगों ने बना दिया बहुत अच्छी बात है तीसरा वाला B और X के बीच में तीसरा वाला B और X के बीच में यानि यहां कहीं है और अच्छी बात है बना दिया एंड चौथा वाला X और B के बीच में X और B के बीच में तो बना दिया X और B के बीच में यानि कुछ ऐसा यानि कुछ ऐसा बासन ना रही है अरे वह मेरा तो पाइनल डाइग्रम बन गया क्या यह एक्स आपने समझने कि लिए था जी हां चाहिए तो मिटा सकते हैं equivalent circuit आगिया आपका अब इसको देखके तो बता सकते हैं क्या कि कosit कितना कोगा यह तो आपके अपारलाल एड़ करण कितना होगा यह तो को सबमें एड पैरलल में है यानि पैरलल में डिरेक्ली एड कर देते हैं तो प्लस सी कर दीजिए तो 5 बाई 3 सी अरे वाँ मेरा तो अंसर आ चुका है कोई डाउट क्या सी इक पर निकाल पाएंगे शो पैटा यूप क्या होनी चुछीए तभी आगे को आप समझना आएंगे आगे की लक्टर बढ़े आगे और प्राटिस करने हैं शो चलिए एक आल और करते हैं परे नोट किजिए एक्जामपल नमबर 5 की तरफ बढ़ रहे हैं एक्जामपल नमबर 5 की तरफ कितने क्यापिसिटर हो गया काफी है चल गया इन दो को मैंने कुछ ऐसे कनेट कर दिया zo आपको बैट्री के टर्मिनल लगाने है ऐ और बी वो कुछ आपको ऐसे लगाने है ज्रबासा लेवल बढ़ा हैं प्रॉब्लम का ए और बी टर्मिनल के एक रहुत एक्विलेंट पूछता है आई ये करते हैं बच्चो इन दोनों प्लेट में A और B मुझे नहीं पता यहां कितना है एक्स सरहा होगा इसमें एक्स है तो डेफिनेटली इसमें भी एक्स सेम कनेक्टेड है इसमें मुझे नहीं पता तो मान लेते हैं Y यादा रहे हैं कुछ रिजिस्टर में Y लेवल तक भी हम रहे थे तो वही आईए अब देखिए आईए समझे बनाते हैं चलिए A X आईए एक पॉइंट Y आ रहे है वी दिश्टर वी पॉइंट मैंने कहां तो प्रैक्टिस के समझने आ जाएगा कि Y कहां मार्क करेंगे छोड़ दीजिए या इसमें मार्क कर दीजिए यह छोड़ दीजिए मैंने ऐसे स्पेस में मार्क कर दियो आईए पहला वाला के पिसिटर X A पहला वाला किसके बीच में है X और A के बीच में है बहुत अच्छी बात है दूसरा वाला A Y के बीच में है A Y के बीच में है तीसरा वाला Y B के बीच में है तीसरा वाला Y B के बीच में है बहुत अच्छी बात है चौतरा वाला X B या B X के बीच में है अरे वाह मेरा तो आंसर दी आगी या नहीं बता पाई में क्या बता दीजिए अब क्या रखा है X और Y तो आपने समझने के लिए माना था A और B के equivalent निकालना है A और B के across निकालना है तो A और B के across यह दोनों मुझे series में दिख रहे हैं और total combination parallel में दू series में आएंगे तो C by 2 C by 2 C by 2 parallel में आगे तो add हो जाएंगे C by 2 C by 2 add आगे तो answer के आगे आगे आपका C आरेकवा मज़ा ही आगे सर्म में आ रहा है और practice करें चलिए बोट कीजिए Example number 6 देखने जा रहे है Example number 6 देखने जा रहे है आईए modification कर देते हैं इसमें यह जो आपका connected है चलिए एक काम दीजिए इसको ना हो इससे कने कर लिजिए इसको हटाईए इसको मानीजिए B इसको मानीजिए एक काम कीजिए हाँ चलिए इसको मानीजिए B यह तो आप मानेंगे तो problem संग में आई अब आपका new example 6 ऐसा है चलिए से खोट राइट कीजिए 30 seconds लिजिए आंसर बताईए चलिए बागी लोग देखिए यहाँ पे मुझे A और B के एक रोष मिकालना है मुझे ठीक है इसका potential A पता है इसका नहीं पता है मैंने मान लिया X इसका X तो definitely उच्छा है इसका भी X इसका नहीं पता तो मैंने मान लिया Y बिटा बना दो अभी सिखाया था कैसे पॉइंट A मार्क करो पॉइंट X मार्क करो पॉइंट B मार्क करो Y को चोजो कहीं स्पेस में A से पहला वाला X और A के बीज में पहला वाला X और A के बीज में बीच में, अरे वाह, तीसरा वच्चो, Y, X के बीच में, Y, X के बीच में, अरे वाह, चौंता वच्चो, चौंता X, B के बीच में, X, B के बीच में, तो मेरे हिसाब से अब आप आप लोग का लेवल इतना हो चुका होगा, कि कैसा ही combination देदें plate का आपको confuse करने के लिए, ठोला सा concept आपको clear कर चुके है, equivalent circuit बनाने की, simple circuit बनाने की, कोसिस कीजिए और answer निकाल देजिएगा, बता देजिए फिर इसका answer जितना है, A और B के across निकालना है, यह मुझे in terminal के across equivalent register निकालना है, निकाल दीजिए, आईए देखिए, समझे, यह दोनों आपके series में, series में आपकर क c by 2, और यह parallel में आगिया, और यह parallel में आगिया, तो directly add हो जाएगा, c by 2 plus c, कितना हो गया, 3 by 2, c, 3 by 2, c, और यह series में आगिया, 3 by 2, c, 3 by 2, c, और इसी series में आगिया, तो कितना हो गया, 10 plus 1, 2 हो गया, तो कितना हो गया, 3 by 5, c, अरे वा, मेरा तो answer भी आचुका है, कुछ नि आप लोगों को माइंड में सॉल्ट करने की हैबिट डाल जिए अब यह आप आपने स्कूल के एक्जाम नहीं लिख रहे हैं, आपको कम्मुटिटिव एक्जाम के तहिं रहे हैं, आपको माइंड का मेंटल लेवल डवलप होना चीए, वो कब होगा जब आप एक्साइच करें चली मिलते हैं कल की क्लास में, तिल देन, थेंक यू